सो फ्रेंड्स, VIRAT KOHLI ने टेस्ट क्रिकेट से कप्तानी छोड़ दी है और इस बारे में मेरे एक सब्सक्राइबर है विश्वनाथ जादव जी, वो मेरे व्यूज़ जानना चाहते थे, कमेंट्स में पूछ रहे थे, तो इसके लिए मैंने अपना सेपरेट वीडियो ही बनाना सही समझा क्योंकि कई तरह की आपसे बातें करनी होगी। तो इसमें मैं आपको अपनी ओपिनियन दूंगा जिसमें मैं मेनली तीन बातों का आपको आंसर दूंगा, अपनी राय दूंगा। पहली बात तो ये कि क्या उनका ये डिसीजन VIRAT KOHLI का कैप्टनसी छोड़ना सही है या नहीं। दूसरा कि इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं, और तीसरा इसके पीछे क्या कारण नहीं हो सकता, जो मेरी अपनी ओपिनियन है। तो इन तीन बातों पे आपसे बात करेंगे, इन तीन सवालों पे। पर साथ ही मैं आपको बताऊं कि इन, इन तीनों के सवालों के जवाब देने से पहले मैं जब इसके बारे में सोच रहा था कि मैं क्या आपको जवाब दूंगा, तो मैंने जो और भी सोशल मीडिया पे देखा तो नोट किया कि इस वक्त काफ़ी जो एक सिंपथी वेव है जो, अ, वो VIRAT KOHLI के फेवर में है कि VIRAT KOHLI को काफ़ी यहाँ पे समर्थन किया जा रहा है और इस वक्त कोई भी अगर VIRAT KOHLI के अगेंस्ट कुछ भी बोल देगा तो ऑफकोर्स उसको बुराई झेलनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे वही सोच रहा था कि अब मैं क्या बोलूँगा, पर जो मैंने फिर सोचा तो यही मैंने डिसाइड किया कि जो मेरी अपनी ओपिनियन है मैं वही आपसे शेयर करूँगा, फियरलेस तरीके से शेयर करूँ, ऑनेस्ट तरीके से शेयर करूँ। चाहे आपको पसंद आए तो भी अच्छी बात है, नहीं आए तो भी कोई बात नहीं। मैं अपना चैनल फियरलेस एंड ऑनेस्ट तरीके से ही रन करूँगा, तो वही मैं आपसे ओपिनियन शेयर करूँगा। तो पहला सवाल <clears throat> कि VIRAT KOHLI का ये डिसीजन कैप्टनसी छोड़ने का टेस्ट मैच की सही है कि नहीं, तो मेरे अकॉर्डिंग ये डिसीजन गलत है। इस स्टेज पे टूर के बीच में VIRAT KOHLI को कैप्टनसी नहीं छोड़नी चाहिए, ये गलत डिसीजन है। आइडली टूर ख़त्म होने के बाद भी मेरे अकॉर्डिंग उनको कैप्टनसी नहीं छोड़नी चाहिए थी, नहीं छोड़नी चाहिए टेस्ट क्रिकेट की। ये एक ट्रांजिशन का फेज़ है, टीम हारी है और उनको एज ए कैप्टन फ्लेक्सिबल होना चाहिए, जो मैं कहता भी आया हूँ। तो VIRAT KOHLI एक अच्छे कैप्टन है, बढ़िया कैप्टन है, ये तो उनका रिकॉर्ड्स ही बताता है। कई अच्छी चीज़ें उन्होंने अचीव की और कई चीज़ें वो नहीं अचीव कर पाए। सो ओवरऑल एक कैप्टनसी का देखें तो मैं उनको 60% या 65% एक सफल कप्तान की श्रेणी में रखूंगा और 35% मैं कहूँगा कि उनके एज ए कैप्टन फेलियर्स रहे अकॉर्डिंग टू मी। तो उनको इस वक्त कंटिन्यू करना चाहिए था, अभी वनडे सीरीज़ होने वाली है उस पर ध्यान देना चाहिए था और इसके बाद सीरीज़ श्रीलंका के साथ है तो उनको थोड़ा फ्लेक्सिबल होके टीम में चेंजेस लाने चाहिए थे, थोड़ा सा टीम को बिल्ड करना चाहिए था।
नए प्लेयरों के साथ और टीम और अच्छा करती, वो थोड़ा फ्लेक्सिबल होके टीम में चेंजेस लाए और टीम जीतती। तो अगर उनको छोड़ना भी था तो मे बी थोड़ा सा टीम बिल्ड करके यंग प्लेयर्स को ला के सेटल करके आफ्टर मे बी वन ईयर छोड़ सकते थे या इस ईयर के एंड में। तो इस स्टेज पे इस तरह से टूर के बीच में ही छोड़ देना तो ये मेरे ख्याल से सही डिसीजन नहीं है। अब दूसरी बात कि <clears throat> इसके पीछे क्या रीज़न है मेरे अकॉर्डिंग, तो पर उससे पहले क्या रीज़न नहीं है मैं उसकी बात करना चाहूँगा। मेरे अकॉर्डिंग उनकी कैप्टनसी छोड़ने के पीछे बीसीसीआई का रीज़न नहीं है, सौरव गांगुली जी का रीज़न नहीं है। तो ये उनका खुद का फैसला है VIRAT KOHLI का पूरी तरह, जैसे उन्होंने टी ट्वेंटी में कैप्टनसी अपनी मर्ज़ी से छोड़ी, उसके बाद ओडीआई से उन्हें हटाया गया, तो ये अब जो टेस्ट से छोड़ी है तो ये पूरी तरह हंड्रेड परसेंट VIRAT KOHLI का ही फैसला है। इसमें बीसीसीआई का कोई लेना देना नहीं है, ना सौरव गांगुली का। तो अब ये कहना भी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अब मुझे पता है कि अगले चार दिन जब तक ओडीआई सीरीज स्टार्ट नहीं होगी तो ये एक मसाला मिल गया है। अब पूरा मीडिया, ज़्यादातर यूट्यूबर्स इसको लेके खूब रोज करेंगे, कंट्रोवर्सी क्रिएट करेंगे कि नहीं जी कुछ तो है, ये बीसीसीआई को बीच में लपेटा जाएगा, सौरव गांगुली को भी लपेटा जाएगा और एक ये विन लॉस वाली सिचुएशन पैदा की जाएगी, झगड़े वाली और एक आ, बहुत एक मसालेदार सिचुएशन। तो मैं इसमें आपको अपनी ओपिनियन दे दी, मेरे अकॉर्डिंग बीसीसीआई का कोई लेना देना नहीं है। और मैं आपको भी यही सलाह दूंगा कि कोई इसमें कोई आप आपस में ही ना लड़े, जैसे कमेंट सेक्शन में या वो दो गुट बना के कि इसकी तरफदारी लेनी है उसकी। Everyone is from our country और ये VIRAT KOHLI का अपना फैसला है, <clears throat> तो बीसीसीआई का इससे कोई लेना देना नहीं है, नीदर सौरव गांगुली। अब तीसरी बात कि अब इसके पीछे रीजंस क्या है फिर VIRAT KOHLI के कैप्टनसी एकदम से छोड़ने के, तो जो मेरी ओपिनियन है मुझे इसके पीछे दो रीजन समझ आती है। पहला रीज़न है डिसअपॉइंटमेंट। VIRAT KOHLI का ये सपना था कि सेना कंट्रीज़ में जाके सीरीज़ जीती जाए, टेस्ट सीरीज़ जीती जाए। ये बात तो वो पहले से ही ओपन है जब रवि शास्त्री कोच थे कि सेना कंट्रीज़ में ये जाके जीतना चाहते थे और ये बोलते भी थे ओपनली कि we are all time best team. तो अब ये ऑस्ट्रेलिया में ही जीत पाए, सेना कंट्रीज़ में हम देखें, इंग्लैंड में ये आगे है टू वन से हमारी टीम पर, अभी फाइनल मैच होना है उसमें जीत भी सकते हैं, ड्रॉ भी हो सकता है या इंग्लैंड भी जीत सकती है, तो उस सीरीज़ का फैसला होना है। न्यूजीलैंड में नहीं जीत पाए टेस्ट सीरीज़।
और अब साउथ अफ्रीका में भी टेस्ट सीरीज़ नहीं जीत पाए, हार गए। तो यहाँ पर डेफिनेटली ये एक सपना जैसे था VIRAT KOHLI का सेना कंट्रीज़ में टेस्ट सीरीज़ जीतने का, तो वो पूरा नहीं हो पाया इस हार से, और उनको अब लगता भी नहीं वो पूरा हो पाएगा क्योंकि अब टूर कुछ सालों बाद ही होते हैं तो टाइम ज़्यादा हो जाएगा, उनकी भी एज 33, 34 तक हो गई है। तो एक तो इस वजह से वो काफ़ी डिसअपॉइंटेड है, तो वो डिसअपॉइंटमेंट में लिया गया भी एक फ़ैसला है। और दूसरा रीज़न जिस वजह से उन्होंने ये कैप्टनसी छोड़ी, तो वो मुझे लगता है कि एक ये मिला जुला रीज़न है, इट्स ए कम्बिनेशन, और ये सेकंड फैक्टर है, ये भी कम्बिनेशन है। एक इसको आप ईगो कह सकते हैं, प्रेस्टीज इशू प्लस फियर, इन तीनों का मिला जुला फैक्टर। जैसे अभी इनकी थोड़ा इनको हटा दिया गया ओडीआई कैप्टनसी से, <clears throat> इशू भी रहा। और इसके अलावा जो इनका भी था थोड़ा टीम में भी अप्रोच ऐसी थी कि वी आर द बेस्ट. तो अब ये जैसे साउथ अफ्रीका में हार गई टीम तो वो साबित नहीं कर पाए। तो एक वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो ऐसे कोई वो बात नहीं हुई है कि जैसे थोड़ा कच्ची हो जाती है, ऐसी कोई बात नहीं हुई है, ये सिर्फ सोचने का नज़रिया है। कई बार खिलाड़ी उस तरीके से ले लेते हैं कि जी हमने ऐसे क्लेम किया पर साबित नहीं कर पाए, तो थोड़ी सी बेइज्जती वाली बात हो गई, पर वो सोचने वाली बात है। पर मुझे लगता है कि मे बी VIRAT KOHLI ने इसको पर्सनली ले लिया है, एक प्रेस्टीज इशू कह सकते हैं या ईगो कह सकते हैं, और थोड़ा सा एक फियर भी आ जाता है कि मेरे को ओडीआई कैप्टनसी से हटाया गया, टी ट्वेंटी से मैंने खुद छोड़ा, तो अब टेस्ट कैप्टनसी का क्या होगा, क्या मुझे हटा तो नहीं दिया जाएगा? तो हालाँकि मेरे अकॉर्डिंग हटाया तो नहीं जाएगा, जो सेलेक्टर्स है वो कैलकुलेटेड तरीके से ही चलते हैं, तो वो अभी तो वो कंटिन्यू ही करते। अगर हाँ, अगर एक और कोई फ्यूचर में सीरीज़ हार जाते जल्दी ही तो डेफिनेटली हटाया जा सकता था। पर maybe like combination of three things, उन्होंने थोड़ा प्रेस्टीज भी इसको बना लिया कि इससे पहले कि मुझे हटाया जाए मैं खुद ही कैप्टनसी से छोड़ देता हूँ कि अभी वन ऑल चल रहा है, मे बी मेरे और सेलेक्टर्स के बीच, कोहली एंड सेलेक्टर्स मीन्स कि एक फॉर्मेट से मुझे हटाया गया, एक से मैंने छोड़ी, तो अगर तीसरे से भी मैं खुद ही छोड़ दूँ so like I am two one up, कि इस पूरे मुद्दे में I am two one up, मेरा अपर हैंड रहा, मैंने अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे छोड़ी। तो ये मुझे एक तो रीज़न लगता है कि डिसअपॉइंटमेंट, जैसे मैंने आपको पहले बताया, सपना पूरा ना होने का, और दूसरा कि ये अपना प्रेस्टीज इशू थोड़ा, तो उस चक्कर में भी ये मुझे डिसीजन लगता है। So that is my opinion कि इनको इन्होंने ये क्यों छोड़ी है और क्या इसके पीछे मसला है। और मैं इस टॉपिक पे कोई और वीडियो नहीं बनाऊंगा, यही मेरा फर्स्ट एंड लास्ट वीडियो होगा। मैं अभी जो वनडे सीरीज़ होगी उस पर ध्यान दूंगा। तो अनलेस एंड अनटिल कोई वाकई बड़ी बात होती है, VIRAT KOHLI कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके बात बोलते हैं कोई बड़ी या कोई ऐसी बात होती है, तभी मैं इस टॉपिक पे बात करूंगा, या कोई और दूसरे, दूसरे यूट्यूब चैनल पे मैं होता हूं उनसे डिस्कशन हो रही है तब। अदरवाइज़ अपने चैनल पे ये इस टॉपिक पे मेरा फर्स्ट एंड लास्ट वीडियो है।
मैं वनडे सीरीज़ पे कंसंट्रेट करूँगा और आपको भी मैं यही सलाह दूँगा कि अगले चार पाँच दिनों तक जब तक वनडे सीरीज़ नहीं होती, रोज़ कुछ ना कुछ अभी होएगा, मसाला क्रिएट किया जाएगा, थोड़ा आपस में फैंस भी लड़ेंगे तो आपस में ना लड़े, इस बात को लेके ना लड़े कि ये VIRAT KOHLI की कैप्टनसी छोड़ दी, क्यों हो गया, क्या हो गया, बहुत बड़ी कोई पॉलिटिक्स बाजी हो गई, कंट्रोवर्सी हो गई, ऐसा कुछ नहीं है। Everyone is from our country, मैं भी आपकी कंट्री से हूँ, आप भी मेरी कंट्री से हो। Okay friends.